ओम नमाश शिवाय और भगवान शिव और गौरी मईया की अनन्य भक्त थी एक बार उसका पती नदी में सनान करने गया वहाँ उसका पैर मगर ने पकड़ लिया वह व्यक्ति करवा करवा कहके करवा को पुकारने लगा उसकी अवाज सुनकर करवा दोड़ी चली आई उसने देखा कि मगर ने पती का पैर पकड़ रखा है उसने मगर से आगरह किया कि वह उसके पती का पैर छोड़ दे पर मगर नहीं माना इस पर क्रोधित हो उसने एक कच्चे सूत से ही मगर को बांध लिया और सीधे यमराज के पास पहुँच गई उसने यम्राज से आग्रह किया कि हे प्रभू इस मगर ने मेरे पती का पैर पकड़ लिया था अता इसे आप नर्क में डाल दें यम्राज ने कहा कि हे देवी अभी इसकी आयू शेश है मैं ऐसा नहीं कर सकता इस पर क्रोधित हो उस पती व्रता इस्त्री ने यम्राज से कहा कि अगर आपने ऐसा नहीं किया तो मैं आपको भी शाप दे दूंगी पती व्रता इस्त्री के शाप से भैभीत हो यम्राज ने उसे नरक में डाल दिया मगर के नरफ पे चले जाने के बाद यम्राज ने करवा को अमर्श सुहाग और उसके पती को लंबी और दिरधायू होने का आशिरवाद दिया इस तरह से दोनों पती पत्नी सुख पूर्वक रहने लगे इसलिए करवा चौट के दिन महिलाएं ये कहानी सुनती हैं और करवा माता से राधना करती हैं कि हे करवा माता जिस तरह आपने अपने पती अपने सुहाग की रक्षा की वैसे ही हमारे भी सुहाग की रक्षा करना कहानी समात ओम नमस्षिवाई ओम नमस्टिवाई वृतिय कहानी यह कहानी श्री गड़ेश और एक अंधी वृत्ध महिला की है किसी नगर में एक अंधी वृत्ध महिला अपने बेटे और बहु के साथ रहती थी वे बहुत ही गरीब थे पर अंतु फिर भी महिला वा अंधी महिला मृत्य प्रति श्री गडेश की पूजा कराज करती थी वा हर समय उन्हे भोग लगाय बिना कभी भोजन गहन नहीं करती थी श्री गडेश उसकी इस पूजा से प्रसन थे एक दिन वह उसके सपने में आए और उन्होंने कहा कि हे मैया तुम मेरी नित्य प्रती पूजा करती हो इससे मैं बहुत ही प्रसन्न हूँ मांगो क्या मांगती हो उस व्रिद्ध महिला ने कहा कि हे प्रभू मुझे मांगना नहीं आता सो मैं नहीं मांग सकती तब गड़ेश सी ने कहा कि हे महिया तुम बहुत भोली हो तुम ऐसा करो कि अपने बेटे और बहु से पूछ लेना कि तुम्हें क्या चाहिए मैं कल फिर आऊंगा यह करकर श्री गड़ेश अंतरध्यान हो गए दूसरे दिन उस व्रिद्ध महिला ने अपने बेटे और बहु से पूछा तब बहु ने कहा कि आप बहुत सा धन मांग लिए अपने लिए नाती पोता मांग लिए फिर उसने कहा उस व्रिध महिला ने अपने पडोसियों से पूछा उन्होंने कहा कि हे महिया तुम तो इतनी व्रिध हो चुकी हो कि धन का तुम क्या करोगी इसलिए तुम अपने लिए नेत्र मांग लो अब बुड़ी महिला इस सोच में पड़ गई कि उसे आखिर मांगना क्या है तब उसने कहा उसने सोचा कि क्यों न मैं कुछ ऐसा मांगू जिससे सब की इक्षा पूरी हो जाए दूसरे दिन जब श्री गड़ेश आए तब उन्होंने कहा कि मैं तुम पर बहुत ही प्रसन्न हूँ मांगो क्या मांगती हो तब बुड़ी महिला ने कहा ये गड़ेश जी यदि आप मुझे पर प्रसन्न है तो मुझे नौ करोड की माया दे निरोगी काया दे अमर सुहाग दे आखों में प्रकाश दे नाती पोता दे और समस्त परिवार को सुख दे और अंत में मोक्ष दे बुड़ीया की बात सुनकर गड़ेश जी बोले बुड़ीया मा तूने तो मुझे ठग लिया खै जो कुछ तूने मांगा है वह सभी तुझे मिलेगा यूं कहकर श्री गड़ेश अंतर्ध्यान हो गया और इस तरह से बुड़ीया को अमर सुहाग और धन संपती नाती पोत सबी कुछ मिल गया और इस तरह से बुड़ीया के कठीन तपस्या और निश्थावान पूजा करने से उनके परिवार में सुख ही सुख का वास हो गया इस तरह से कहानी समाप्त होती है